महिलाओं को जो सबसे ज़ादा fat बढ़ता है जो fat accumulate होता है fat जमा होता है वो दो जगह पे होता है पहला होता है उनके breast पे दूसरा होता है उनके belly पे यानि कि पेट के चारो तरफ पूरा इधर side तक तो इन दोनों चीजों को कम करने के लिए आज मैं आपके साथ एक बहुत करने वाली जो कि पीरे में इतना tasty लगेगा कि जो लोग चाय के शौटीन है चाय के विना नहीं रह पाते उनकी चाय भी छुट जाएगी अगर आप इस drink को पीएंगे तो और सबसे अच्छी बात ही है कि इसको बनाने के लिए आपको कोई ज्यादा ताम जाम नहीं करना सिर कि आपके डाइजेशन को भी इंप्रूव करती है जिन लोगों को गास का प्रॉब्लम है एसरेटी का प्रॉब्लम है पेट साफ नहीं होता ब्लॉटिंग रहती है पेट असे फूला फूला सा रहता है थोड़ा भी खाये तो ऐसा लगता है पतानी कितना खाली है अगर इस कि बनाने के लिए चलते हैं हमारी किचन में और इसमें आपको डालना है एक कप पानी यह आप देख सकते हो कि एक कप पानी डालने के बाद अब आप गयास को आउन कर दीजिए इस पानी में अब हम डालेंगे एक छोटा टुकडा अदरग का इतना अदरग आप ले लीजिए और इसको आपको बारी krat कर लेना है और फिर आप इसको बारी कूट लीजिए इस तरीके से बारी कूटने के बाद पानी में आप इस अदरग को डाल दीजिए जो ये अद्रक होता है इसमें थर्मोजेनिक effect होता है जो कि आपके metabolism को boost करता है और आपकी calories को जदा वर्न करने में help करता है दूसरा यह आपके appetite को भी control करता है यानि कि जो बार-बार आपको भूग लगती है या खाने पर आपका control नहीं होता तो यह बहुत अच्छा वर्ग करता है आपकी over eating को control करता है जिससे कि आपके calories भी control होती है और आराम से आपका weight loss होता है तीसरा इसमें होती है anti-inflammatory properties यानि कि यह आपके inflammation को reduce करती है जो कि आपके weight loss के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है चौथा यह आपके blood sugar level को stable करता है जिससे कि आपकी body में sugar का level सही रहता है तो इसको अभी हम अच्छे से पकने देंगे पहले जब पानी अच्छे से boil होने लग जाएगा तो हमें इसको और पेट क्लियर नहीं होता, constipation बहुत जादा रहते हैं उनके लिए भी बहुत जादा अच्छी चीज है अद्रक तो इसका इस्तिमाल आपको जरूर करना चाहिए यह drink आपको कप पीनी है वो भी मैं आपको बता जीती हूँ इस drink को पीने का best time है कि आप खाने खाने के बाद आप अपने लंच के 15-15 के बाद पी सकते हैं अभी देखिए पानी अच्छे से वाइल होने लग रहा है तो आपको यह इसी तरीके से उबालना है पानी को अच्छे से कम से कम पांच मिनट तक इसको इसी तरीके से उबलने दी इसके बाद अगर इंडियंट इसमें क्या डा यह देखिए फ्रेंड हमने इस ज्रिंक को छान लिये अब जो दूसरी चीज आपको इसमें मिलानी है और आधा लेमन आपको लेना है और इसको इसमें इस तरीके से अच्छे से स्क्वीज कर लेना है तो कि नीमू क्या करता है आपको हाइड़ेट रखता है हाइड़ेट होने से भी आपका जो एपटाइट है वो काफी कंट्रोल रहती है दूसरा आपके डाइजिशन को इंप्रूफ करता है और तीसरा इसमें विटामिन सी होता है जो कि आपके इमिन सिस्टम को बूस्ट करने के लिए बहुत जरूरी है अगर आपको इमिन सिस्टम अच्छा होगा तो आप आराम से वेट लॉस भी करेंगे और हेल्दी वेट लॉस करेंगे यह दो चीजे तो आपको इसमें मिलाना मस्ट है तीसरी जीज जो है वो कम्प्लीटली ओप्शनल है अगर आपको वजन नहीं घटाना सिर्फ अपना बैली फैट कम करना है यह सिर्फ अपना ब्रे तो इस तरीके से यह आपका ड्रिंक बनके तैयार है सिर्फ दो इंडिकेंट हमने इसमें यूज किया है तीसरा कम्प्लीटली ओप्शनल है आपको चाहिए तो आप मिलाइए नहीं तो आप इसको पूरी तरीके से स्किप भी कर सकते हैं इसको आप दिन में दो बाल ले सकते हैं लंच के बाद और अपने डिनर के बाद आपको यह ड्रिंक कैसा लगा मुझे कॉमेंट शेक्षिन में जरूर बताईए अगर आप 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 कुछ से कुछ फायदा हो रहा है नहीं हो रहा है वह प्लीज आप जरूर बताईए आपको यह वीडियो पसंद आई होगी इस